सत्व गुणी संपत्पी किसे कहा जाता माँ? बिनाकारण तथा स्वार्थ के हेतु हिंसा करना अधर्म है पार वास्तव में अहिंसा ही परमधर्म है और उसके साथ सत्य प्रोध ना करना त्याग मन की शान्ति निंदा ना करना गया भाव सुख के प्रती आकर्षित ना होना बिनाकारण कोई कारे ना करना तेच, शमा, धैर, शरीर की शुद्धता धर्म का ध्रो ना करना तथा अंकार ना करना इतने गुणों को सत्व गुणी संपत्ति या दैवी संपत्ति कहा जाता है इसी से मनुष्य परमात्मा अर्थात मेरी भक्ति कर पाता है जीवन के कर्थव्यों का वहन करता है धर्म की साफना करता है और गर्म के फल की आशा का त्याक करके जीता है उसे में निस्तन दे इस जन में संतोश देता है और व्रित्यू के पश्चात अपने ही अंतर में स्थान देता है